साथियों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आप सबका, बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन मेरे इस चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं इस छोटे से वीडियो में राहु काल के बारे में। आपने सुना है कि जो हमारे नक्षत्र होते हैं, ग्रह होते हैं, उनमें कुछ आपने सुना है कि नेगेटिव ग्रह भी होते हैं, जिन्हें पाप ग्रह भी बोलते हैं। तो ये जो आज हम जिसकी बात करेंगे राहु की, ये एक पाप ग्रह की कैटेगरी में आता है जिसको नेगेटिव बोला जाता है। इसके कुछ प्रभाव पॉजिटिव भी होते हैं, उसकी चर्चा कभी और करेंगे हम। लेकिन आज का जो वीडियो है ये आपको इस बात से बहुत ज़्यादा अवगत कराएगा और जगाएगा आपको कि आपको कौन सा कार्य किस समय पर नहीं करना चाहिए, क्योंकि राहु काल आता है रोज़। अगर उस समय पर आप काम शुरू करते हैं तो ये मानकर चलना विघ्न पड़ने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं और बहुत बार काम बनता भी नहीं। आइए चलते हैं इस छोटे से वीडियो में। आपने सुना है ज्योतिष में बहुत बार बताया जाता है कि कुछ दुष्ट ग्रह होते हैं, राहु, केतु, शनि, मंगल, ये आपने सुने होंगे। ये वो होते हैं जिनको हार्ड ग्रह भी बोलते हैं, कठोर होते हैं और इनका जो प्रभाव होता है वो हर कंडीशन में पॉजिटिव हो ऐसा नहीं होता। और इसी तरह से इसी श्रेणी में आता है राहु और केतु भी। राहु को भी एक पाप ग्रह के रूप में माना जाता है और Vastu Shastra में जो इसकी दिशा बनती है वो साउथ वेस्ट का साउथ यानी दक्षिण पश्चिम का दक्षिण वाला स्थान बनता है, लेकिन प्रभाव इसका पड़ता है हमारे पूरे घर पर और यहां तक कि हमारे शरीर पर भी। कैसे पड़ता है, आज का टॉपिक इसी पर रहेगा, राहु काल और Vastu. अब क्या होगा कि ये जो साल 2024 में आप देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं सर राहु काल कब कब होगा, किस किस समय होगा। राहु काल डेली आता है, एवरी डे, ऐसा कोई दिन नहीं जब राहु काल ना आए। लेकिन ये इसका जो समय है मात्र डेढ़ घंटे के लिए होता है, यानी 12 घंटे जो पूरा सूरज के रहने का समय, उसका आठवां भाग, जैसे प्रहर होते हैं उसी तरह से एक प्रहर यानी आठवां भाग आता है जिसमें कि हम कहते हैं कि ये राहु काल है। राहु काल के समय में अगर आपने कभी चेक किया हो, कभी अगर ट्राई करें, कभी इसको करके देखें तो आपको पता चलेगा वाकई में राहु काल का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। और जो इसको जानते हैं, समझते हैं, वो इस समय पर कभी भी कोई खास मीटिंग नहीं करते, कोई ऐसा कार्य नहीं करते जो कि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो। पूजा पाठ, धर्म कर्म, मकान की नींव डालना, आपका शिलान्यास करना मकान का, या गृह प्रवेश करना, ऐसे कोई भी कार्य जो है जो वास्तुशास्त्र से संबंधित होते हैं कभी भी राहु काल में नहीं किए जाते। आपसे बात कर रहा हूं मैं और आप देख रहे हैं, मुझे पता है स्क्रीन के ऊपर, स्क्रीन पर हमने बता रखा है कि हर शहर, अच्छा थोड़ा सा इसमें अंतर पड़ता है, राहु काल का जो टाइम है ये फिक्स हम बता देते हैं। एक सेंट्रल, एक इंडिया का, भारत का एक सेंटर मानते हुए, एक जगह मानते हुए कि इस जगह के हिसाब से हमने मान लिया, लेकिन इसमें हर शहर के हिसाब से कुछ मिनट का अंतर पड़ता है जो कि आपको नेट पर मिल जाएगा। लेकिन सीधे सीधे तौर पर ये वो राहु काल जिसको मैं फॉलो करता हूं वो ये है कि राहु काल सोमवार को सुबह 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 साढ़े सात बजे से नौ बजे के बीच में राहु काल होगा। मंगलवार को दोपहर तीन बजे से साढ़े चार बजे के बीच में डेढ़ घंटा राहु काल का समय रहेगा। बुधवार को बारह बजे से डेढ़ बजे वन थर्टी, एक बजकर तीस मिनट तक, और उसके बाद बृहस्पति को, बृहस्पतिवार को, गुरुवार को एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे तक चलता रहेगा। फिर शुक्रवार को सुबह साढ़े दस बजे से लेकर बारह बजे के बीच में राहु काल रहता है। शनिवार को नौ बजे से साढ़े दस बजे, दस बजकर तीस मिनट तक राहु काल, और उसके बाद रविवार को, संडे को शाम को साढ़े चार बजे से छः बजे के बीच में राहु काल का समय होता है। ये वो समय है जिस समय पर आपको ये सब कार्य जो हमने आपको बता रहे हैं, Vastu की वीडियो हमारी बन रही है बहुत दिन से, और हम आपको बता रहे हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार भूमि पूजन, शिलान्यास, गृह प्रवेश, ये जितने भी कार्य होते हैं, इवन और भी जो कार्य होते हैं, किसी से पार्टी से मीटिंग करनी है, मुंडन होते हैं, बहुत से नामकरण संस्कार होते हैं, हमारे सोलह संस्कार होते हैं, तो ये जो पाप ग्रह का जो समय है उस समय पर इस कार्य को ना ही करें तो अच्छा है। मुझे लगता है कि इस छोटे से वीडियो में मैंने आपको वो बता दिया जिसको आप ढूंढ रहे थे बहुत समय से। इस वीडियो को संभाल कर रखना या स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास रखना, हमेशा आपके पर्स में, आपके फ़ोन में रहना चाहिए इसको, ताकि आपको पता चले कि किस समय पर आपने जो है कौन सा कार्य नहीं करना। प्रिकॉशन लेकर चलेंगे तो फिर आप देखेंगे, अगर उसको एक बार आपने प्रयोग किया तभी आपको पता चलेगा कितनी बड़ी इसकी वैल्यू होती है। साथियों, ऐसे ही होते हैं मेरे वीडियो। मुझे पता है ये वीडियो जैसे ही शुरू हुआ था आपने सबसे पहले देखा था कि भारद्वाज जी का वीडियो आ गया और आप सब्सक्राइब करना भूल गए थे पिछली बार। आज कर लेना, अभी कर लेना, भूल मत जाना, बहुत काम आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक करना और शेयर करना मत भूलना अपने सोशल मीडिया पर, अपने समाज पर। और हाँ, कोई पड़ोसी, कोई जानकार, कोई मित्र, कोई दोस्त, कोई रिश्तेदार अगर पूछता है कभी भी राहु काल के बारे में, तो तुरंत आप इस वीडियो को निकालना, निकाल कर उसको बता देना। तो ये भी ज़रूरी नहीं कि कहीं पर इसको नोट करके आप रखें। ऐसे होते हैं मेरे वीडियो। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करते हैं। कल फिर मिलेंगे इसी समय पर और लाएंगे एक नया टॉपिक जिसको ढूंढ रहे हैं आप बहुत शिद्दत से। तब तक के लिए दें आप मुझे विदा। नमस्कार।